हेलो इसा, स्वागत है इस वीडियो में कही हम बात करेंगे रुची सोया के बारे में इसका FPO क्लोजिंग खत्म हो चुका है 28 को बट उसके जस्ट बाद News I की रुची सोया की तरफ से कुछ मेसेजस लोगों को भेजे जा रहे थे जिसकी वजह से भी ने तो दिनों का टाइम दिया है कि रिटेलर्स अपना एप्लिकेशन पेट्रोल कर सकते हैं तो इस विदरॉल करने के प्रोसेसर में हम ये तो जाने जाएंगे कि हमें क्या करना है मैंने आपको बताया था बट आज लास्ट डेट तीस को जब वीडियो देख रहे होंगे तो आज लास्ट डे आपके पास और यहाँ पे इसका जो प्रीमियम है वो भी बताने वाला हूँ साथ में इसकी बहुत सारी अपडेट है तो यहाँ पे जो एक फेक न्यूस फैलाई जा रही है कि बहुत ज्यादा विड्रॉल हो गया है हमें निकल जाना चाहिए करना चाहिए उसके बारे में हम जानेगे क्लैरिफिकेशन देंगे साथ में हम देखेंगे कि क्या हमें पेट्रोल करना चाहिए और जो प्रीमियम है उसके अकॉर्डिंग हमें क्या मिलने वाला है अगर जमीन इस IPO में अपलाई किया है तो चलिए देखते हैं डिटेल्स बस आपको करनी है तो चीजे पहला आपको नहीं करना है एंड सेकंड वन इसकी आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है क्योंकि यहाँ पे IPO और शेर लिमिटेड हमेशा जन अपडेट आपको मिलती रहेंगी तो यहाँ पे पहले हम देखते हैं सबस्क्रिप्शन डेटा जो हुआ थाडे थर्ड पे यहाँ पे ओवरल जो हुआ है 3.59 दिख रहा है बट ये 3.60 है जो ओवरल करेक्शन हुआ है ना इस रिटेलर्स और इम्पलॉई ने भी अच्छा सक्षन किया है इसके बाद एक न्यूज आई बी एसी के वेबसाइट से और ये जो न्यूज है हिंदुस्तान टाइम्स की तरफ से आई थी मैं उसका डिस्क्रिप्शन डेटेल दे दूँगा आप चाहे क्लिक करके इसे पढ़ भी सकते हैं कि जो विड्रॉल है वो 3.6 टाइम्स से लेके 2.58 हो गया मतलब जो 3.65 3.6 टाइम ओवर हुआ था वो 2.5 टाइम्स हो चुका है यानि कि एक परसन से भी ज्यादा लोगों ने यहाँ पर ट्रोल कर लिया यानि कि बहुत ज्यादा पैसा करीब 43,000 करोड लोगों ने विड्रॉल कर लिया है रिटेलर्स के लिए यहाँ पे जब ये पूरा एपियो है रिटेलर्स अपना कोटा पूरा फुल नहीं किया है तो कहां से 1% ओवरल खत्म हो जाने वाला है पहली चीज आपको ये चीज ध्यान देनी चाहिए थी रिटेलर्स कैटकरी में जो लगाते हैं उनमें इंप्लॉई भी आएंगे इंप्लॉई के पास भी तो रिजर्व थे और जो रिजर्व थे रिटेलर्स के पास तो डीटेल्स इन 0.9.01 कर रखा है और उन्होंने 7.76 तो ये पूरा मिला के भी IPO साइज नहीं होता है मतलब 40.300.00.00.00 नहीं होता है और यहाँ पे इस डेटा के अकॉर्डिंग देखिए 2.58 हो गया 3.6 है तो सीधे सीधे यहाँ पे हमें वन टाइम देखने को मिल रहा है वन टाइम का मतलब है 4.300 से ज्यादा और इतना तो बढ़ किया ही नहीं है रिटेलर्स ने तो रिटेलर्स पूरे गायब हो गए एम प्लस में पूरा कर लिया ऐसा नहीं हुआ है हुआ क्या है BBC ने ये जो डेटा दिखाया विडरॉल का जो दो दिन का आप्शन दिया है ये डेटा BBC ने अपना दिखाया सिर्फ BAC का जबकि ये जो डेटा होता है वो भी ऐसे दोनों कमबाइन होता है तो कमबाइन डेट आप देख रहे है 3.6 और सिर्फ BAC का डाटा देंगे तो उसके पास कुछ रहा होगा तो अगर जो हम विडरॉल करते हैं हम भी अपना कैंसिल करते हैं तो हम BBC पे जो हमने लगा होगा BBC पे कैंसिल करेंगे unseen से कैंसिल करेंगे तो यहाँ पे भी उसने डर दिखाया वो अपना डाटा दिखाया और कुछ गलीच की वज़े से यहाँ पे उन्होंने 2.5 दिखा दिया कि बहुत ज्यादा रिटेलर्स ने विडरॉल कर लिया है 0.9 शूने से 0.3 सम्थिंग आ गए है ऐसा कुछ मतलब बहुत ज्यादा लोगोंने लेकिन जब उन्होंने एक सरकुलर जारी करके बताया कि भाई ऐसा कुछ नहीं है यह ग्रीज था और जब उन्हें रियल डेटा अपडेट किया है तो आपको जानकर शौक लगेगा कि धवन पे मुश्किल से 10 से 15,000 या 12,000 13,000 लोगों ने ही maximum withdrawal किया है इतने application विल हुए है ऐसा नहीं है नहीं हुआ है लेकिन ये अगर देखे तो 0.01% भी होने वाला है इस पूरे size का जो retailers और employee में लगा होगा यहां देख सकते हैं 2,44,67,045,000 retailers के पास ही है और करीब 10,000 employee के पास तो इस में से 10,15,000 भी cancel होंगे तो उसको 21 से मैं apply कर दो इतने share से यहां से cancel हुए date 3rd पे हो सकता है 10,15,000 लोग cancel कर लें लेकिन जरूरी नहीं है जो cancellation हुई है वो इस news के आने के बाद हुई है और लोग panic होके यहां पे निकले हैं तो भाई अब ये जो news है लोगों को पता चल चुकी होगी नहीं पता चल चुकी है हमारी तरफ से बताई जा रही है आपको update दी जा रही है इसमें उसके बाद लोग थोड़े से positive होंगे अभी यहां एक चीज आपको और देखनी चाहिए ये भी decision लेने से पहले हम withdrawal कर लें इसका जो market में price है आज वो 15% भाग तालिका क्योंकि जैसे ये news आई की तरफ से FIR दर्स करवा दिया गया ये जो सारा प्रकरण जो सारा कांड हुआ है SMS वाला मैंने आपको सुभा update किया था कि ये हमारी तरफ से नहीं हुआ है आप इसकी जाच करिए जिन्होंने भी किया है उसके खिलाफ एक FIR दर्स करवा दिया है रूची सोया के management ने तो इसे positivity आती दिखी है और जो आपने FB किया है वो करीब 650 के पास building लगाई होगी बट यहाँ पे ये देखिए open market से भी इसे खरीदा है लोगों ने अब लोगों ने खरीदा है या बाबा रामदेव ने खरीदवाया है बट यहाँ पे 15% भागता हुआ दिखा है अब उनको जो लोग नहीं बता दूँ कोई भी शहर अपने आप से momentum नहीं दे सकते हैं अगर जो कोई भी अपने आप से movement देखने लग जाए तो बहुत सारे share खुद से लग जाए यहाँ पे being आएगी तो ही ये stock में आएगा या फिर से लगाएंगे तो ही stock गिरेगा stock कोई भी दो चीजों पे चलता है buying और selling और इस पे impact डालता है कोई भी news positive या negative ताकी लोग खरीदने आ जाएंगे तो stock बढ़ेगा लोग बेचने लग जाएंगे तो stock गिरेगा और news का impact भी इसी तरीके से होता है bad news है तो गिरेगा यानि की लोग बेच रहे हैं और अगर जो अच्छी news है तो बढ़ेगा यानि की लोग खरीद रहे हैं आप ये चीज नहीं जानते हैं तो जान low stock market में अगर जो buying selling नहीं होती है किसी में तो भाई वो stock perform करने ही वाला नहीं है तो यहाँ पे being हुई होगी इसी लिए ना तो लोग अभी भी बोले सर इस पे इसलिए मैंने पहले एक बजे एक बच कर 30 मिनट बजे जब लोगों को चाहिए होता है जब आप लोगों को चाहिए होता है उसके पहले मैंने बता दिया कि सारी detail बट जो लोग confused थे उनके लिए telegram पे proper मैंने recording send किया था उसके बाद proper मैंने message type करके आपको बताया था कि भाई अगर जो आपने हमें telegram पे नहीं follow किया है तो follow कर लो यहाँ पे आपको हमेशा general रही साथ मैं आपके लिए बहुत सारी calls मिलेंगे यहाँ देख सकते हैं कि अच्छी खासी call दी गई है और कई सारी calls हिट भी हो यह ज्यादा अच्छा दिन नहीं रहा बठा लोगों ने थोड़ा बहुत पैसा बनाया है और सिर्फ यहाँ पे आपको call नहीं मिल जाएगी bank nifty call नहीं मिल जाएगी stock phone calls नहीं मिलेंगी आपको सारी call center में लगी intraday मिलेगा bank nifty nifty call भी मिलेंगी stock मिलेगा बेटी और short term trend भी देखने को मिलेगा free of cost समिती की तरफ से तो आप join कर लो और साथ में यहाँ पे हमारी सारी registered और positive update आपके लिए दी जाती है अगर जो कोई भी चीज नहीं update कर पाते हैं वीडियो के थुरू तो आपको यहाँ पे और instagram पे क्लिक करते हैं जौन हो जाओगे, compensation खोल दोगे आप सबसे उपर link मिल जाएगा क्लिक करने के बाद आप जाएगा और जो नहीं हो पा रहे हैं आप share market चौक सर्च कर सकते हो आप subscribe करके रख लो, कर लो आप disappoint नहीं होने वाले हो तो यहाँ पे मैंने finally बोला था कि smart tag के लिए जा सकते हैं तो भाई वही smart target के लिए वही small game के लिए अभी भी आप इसमें रख सकते हैं विड्रॉल करने की कोई जरूरत मुझे नहीं दिख रही है अगर जो रिस्क आपको लग रहा है तो रिस्क की तरह और लिस्टिंग भी उसकी अच्छी खासी होती दे सकती है कारण ग्रे मार्केट की बात करें तो करीब 25 रुपए 26 रुपए तक देखने को मिल रहा है तो ग्रे मार्केट की डिमांड के हिसाब से देखें तो कुछ 500-600 देखने को मिल रहा है ठीक है 500-600 बुरा भी नहीं है